आज के आध्यात्मिक जागर्ण के यूग में यह प्रशंसनिय है कि युवा सत्संग और सेवाओं की ओर आकरशित हो रहे हैं। हालां की, अपने आध्यात्मिक पत का अनुसर्ण करते हुए, युवाओं को अपनी भौतिक जरूर्टों और दीर्ग कालिक आर्थिक स्थिर्ता को भी ध्यान में रखना चाहिए। जबकि सत्संग और सेवा आत्मा की भलाई के लिए आवशक हैं, अत्यधिक इसमें डूबना समय के कुशल प्रबंधन और भविष्य की वित्तिय सुरक्षा को खत्रे में डाल सकता है। आर्थिक स्वतंत्रता व्यक्तियों को अपने परिवार की देख भाल करने, अपनी जरूर्टों को पूरा करने और निश्चिंत्ता के साथ जीवन जीने में सक्षम बनाती है। युवाओं को आध्यात्मिक उन्नती और पेशेवर विकास के बीच संतुलन बनाने के लिए बुद्धिमानी से काम लेने की आवशक्ता है। उन्हें अपनी उर्जा और समय को कुशलता पूर्वक आवंटित करना चाहिए, सेवा के अफसरों का चयन सावधानी से करना चाहिए जो उनके कारेक्रमों में हस्तक्षेप न करें और उनके करियर के लक्षियों का समर्थन करें। शिक्षा, प्रशिक्षन और व्यावसाइक विकास पर जोर देने से युवा अपनी आएक शमता बढ़ा सकते हैं और दीर्गकालिक वित्तियस्थिर्ता सुनिश्चित कर सकते हैं। साथ ही, अपनी प्रतिभा और कोशल का विस्तार करने से वे अधिक अवसरों के द्वार खोल सकते हैं। इसलिए, युवाओं को आध्यात्मिक विकास और सांसारिक कर्तवियों के बीच एक सामन जसे पून संबंध बनाना चाहिए। सत्संग और सेवाओं में भाग लेने से आंतरिक शांती और संतुष्टी मिलती है, जबकि आर्थिक स्वतंत्रता उन्हें अपने जीवन में सुरक्षा और स्थिर्ता प्रदान करती है। इस संतुलित द्रिष्टिकोंड से वे अपने युवावस्था का पूरा लाब उठाते हुए समगर विकास और सार्थक जीवन जी सकते हैं।